साथियों नमस्कार, मैं हूं आपका किसान दोस्त विजय और आप देख रहे हैं innovative farmers यूट्यूब चैनल। साथियों, हम आपको अक्सर समय समय पर जो हमारे देश के इनोवेटिव किसान हैं उनसे मिलाते आए हैं। आज हम हरियाणा के एक किसान से मिलाने वाले हैं, डॉक्टर अजय बोहरा से। डॉक्टर इसलिए क्योंकि इन्होंने जो जैविक खेती है उसके ये काफ़ी अच्छे जानकार है, एक्सपर्ट हैं। तो हम सर से बात करेंगे कि इन्होंने काफ़ी हाई प्रोफाइल एजुकेशन की है, काफ़ी अच्छा बिजनेस भी था, उसको छोड़ के खेतों में आए और जैविक खेती कर रहे हैं। तो सर से जानेंगे क्यों इनका खेतों में रुझान बढ़ा और क्यों ये जैविक खेती कर रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो सर आपका पहले बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल पे और आप ना अपना परिचय जो है हमारे किसान भाइयों को बताइए।
सभी को मेरा नमस्कार। मेरा नाम है डॉक्टर अजय कुमार बोहरा। भिवानी ज़िले के निमड़ी वाली गांव का रहने वाला हूं मैं। और बीकॉम किया, लॉ किया, फोरेंसिक एक्सपर्ट की स्टडीज़ की, बिजनेस किया और साथ में खेती की। लेकिन जो सुकून खेती करके मिला, ऑर्गेनिक farming करके मिला, इसमें बड़ा मज़ा आया। ऑर्गेनिक farming पहले तो अपनी खुद के गेहूं के लिए करते थे, एक दो एकड़ ज़मीन रख रखी थी। लेकिन जैसे ही हमने अपना एप्पल बेर का बाग लगाया और इस बाग में जब हमने सारी तरह के एक्सपेरिमेंट किए, छः आठ महीने घूम के सीख के और जो यहाँ पे खादें बनाई और उनका आउटपुट देखा, बड़ा लाजवाब था। उसके बाद हमने इसकी ट्रेनिंग किसान साथियों को देनी शुरू की और हम पिछले चार सालों में अट्ठाईस हज़ार किसान साथियों को ट्रेनिंग दे चुके हैं। हमारा सारे ट्रेनिंग सेशन फ्री होते हैं, हम किसी भी किसान साथी साथी से कोई भी चार्ज नहीं लेते हैं। और एप्पल बेर का जो हमने बाग लगाया है, हमारे फल को जो एक बार खा लेता है, ये मिश्री जैसा मीठा बेर है। अगर आप खा लोगे हाथ पे रस लग जाएगा तो ऐसा लगेगा जैसे चाशनी लगी हुई है, आपको हाथ को धोना पड़ेगा। Organic farming एक्चुअली में बहुत बड़ा इशू नहीं है। जो हमारे किसान साथी सोचते हैं कि भी ऑर्गेनिक farming कैसे करें, क्या करें और क्या करना पड़ेगा, ये बड़ा सिंपल सा काम है। पेस्टिसाइड की दुकान को छोड़ के घर के वेस्ट के ऊपर फोकस करना है। जो आपके घर में किचन वेस्ट निकलता है उसको, आपके जो चूल्हे में से राख निकलती है उसको, आपकी जो लस्सी है और आपके जो गऊ का गोबर है, गौमूत्र है, इन सब चीज़ों से आप काफ़ी तरह की खादें बना सकते हैं। इसके साथ साथ आपको थोड़ा नेचर को समझना पड़ेगा। जैविक खेती का मतलब है सूक्ष्म जीवों पर आधारित खेती। हमारे 1960 से पहले खेती सारी ही जैविक होती थी, लेकिन 1960s के बाद में अनाज की ज़रूरत थी, देश के अंदर किल्लत थी, उन चीज़ों की पूर्ति में हमें हाइब्रिड पे जाना पड़ा, हमें यूरिया डीएपी पे जाना पड़ा, फिर हमें पेस्टिसाइड की हेल्प लेनी पड़ी, क्योंकि अगर सारी चीज़ें यूज़ करेंगे तो बीमारियां भी नहीं आती हैं। उनके लिए इतना समय समय पर नई नई बीमारियां आई और नए नए पेस्टिसाइड मार्केट में इंट्रोड्यूस हुए। सबसे ज़्यादा जो पेस्टिसाइड यूज़ होता है वो धान में, कपास में और गन्ने के अंदर यूज़ होता है। इनके अलावा जो भी खेती करते हैं, लगभग 85 परसेंट पेस्टिसाइड इन्हीं तीन फसलों में यूज़ होता है। आप यूरिया डालते हैं, डीएपी डालते हैं, पेस्टिसाइड्स यूज़ करते हैं। आप हमारे पास आइए, हमारे से ट्रेनिंग लीजिए, मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ आपको किसी भी तरह की पेस्टिसाइड की और खाद के लिए मार्केट में जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप सारी तरह की खादें, सारी तरह के पेस्टिसाइड अपने घर पे, अपने फार्म पे तैयार कर सकते हैं।
इसके लिए थोड़ा सा पहले जाना पड़ेगा। जो हमारे बुज़ुर्गों को हमारी नेचर की नॉलेज थी, उस नेचर को हमें वापस समझना पड़ेगा और उसके ऊपर ही हमें आधारित होकर अपनी खेती को करना होगा। अब नेचर के अंदर जैसे नीम है, नीम के पत्ते हैं, नीम की निम्बोलियाँ हैं, बारीक बारीक टहनियाँ हैं, इनको यूज़ करके हम माइक्रो न्यूट्रिएंट खाद भी बना सकते हैं और पेस्टिसाइड भी बना सकते हैं। नीम में दोनों तरह के गुण होते हैं, खाद का काम भी करता है और पेस्टिसाइड का काम भी करता है। ऐसे ही एक पौधा होता है कनेर का, जो मैक्सिमम आपके नेशनल हाईवेज हाईवेज के फुटपाथ के ऊपर लगाया जाता है। कनेर बहुत ही जहरीला पौधा होता है। इसकी सात से आठ वैरायटी होती है। किसी पे आपको पिंक फ्लावर दिखेगा, किसी पे वाइट, किसी पे येलो, किसी पे रेड, किसी पे ग्रीन। तो ये जो वैरायटी है, ये जो कनेर का पौधा है, इसकी खास बात क्या है, जो हमारे बुज़ुर्गों के टाइम में हमारे घोड़े या ऊँट कंडम हो जाते थे, किसी के पैर में चोट लग गई, किसी की गर्दन टूट गई, कुल्ला टूट गया, तो उसको ज़िंदा रखना उसके पशु के लिए शान के खिलाफ माना जाता था। तो उनको एक किलो या डेढ़ किलो कनेर को कूट के दो लीटर पानी में मिला के और उसकी नाल दे दी जाती थी, तो उससे वो एक घंटे, डेढ़ घंटे, दो घंटे में मर जाता था। तो ये इतना जहरीला पौधा है, इसको कोई भी जीव नहीं खाता है। इससे आप पेस्टिसाइड तैयार करेंगे तो आपको बड़ी हेल्प मिलेगी। ऐसे ही आप आकटा होता है, कहीं आक बोलते हैं, कहीं आंकड़ा बोलते हैं, क्षेत्र के वाइज अलग अलग नाम है। और ऐसे ही धतूरा होता है, भांग होता है, पापड़ी होता है। आम तौर पर जिन पौधों को गऊ और बकरी नहीं खाती है, वो सारे पौधे आप इन चीज़ों के अंदर यूज कर सकते हैं जिससे पेस्टिसाइड बनाना है। और इसको थोड़ा सा अगर ज़्यादा और असरदारी बनाना है तो इसके अंदर आप लहसुन डाल सकते हैं, इसके अंदर आप प्याज डाल सकते हैं, इसके अंदर आप हरी मिर्ची या लाल मिर्ची भी डाल सकते हैं। अब इन चीज़ों की ज़रूरत क्यों पड़ती है, इसके पीछे भी बहुत बड़ा लॉजिक है। लॉजिक ये है कि भी हर चीज़ नेचर ने हमें दो दी है, एक हमारी नेगेटिव होती है, एक हमारी पॉजिटिव होती है। जैसे लोहे को काटने के लिए आरी लोहे से बनती है, सांप काट लेगा तो जो एंटीडोट आएगी वो भी सांप के जहर से ही बना होता है। इसी तरह अगर आप खेत के अंदर या फील्ड के अंदर देखोगे, पशुओं के अंदर देखोगे तो एक मित्र होता है, एक शत्रु होता है। अगर हमारे गली में दस कुत्ते हैं, बाहर से कोई कुत्ता आ जाता है तो उस पर भौंकने लग जाते हैं। जाति तो एक ही है, लेकिन वो अपने क्षेत्र में एंट्री नहीं करने देते। ये लॉजिक है जिसको हमें समझ के और का, आगे काम करना है। इसी तरह जो कीट पतंगे होते हैं, ये भी दो तरह के होते हैं, एक शत्रु होते हैं, एक हमारे मित्र होते हैं। जैसे ही हमारे फार्म पे, हमारी फील्ड के अंदर पेस्टिसाइड की एंट्री होगी तो हमारे जो मित्र कीट हैं ये उस क्षेत्र को छोड़ देंगे और उस क्षेत्र में से अगर ये चले जाएंगे तो वहाँ पे शत्रु कीट अपना जमावड़ा बना लेंगे। जिस तरह अगर पिछले चार पाँच सालों को हम स्टडी करें तो वाइट फ्लाई करके जो है ना एक नई मक्खी आई हुई है, जिससे कपास की सैकड़ों एकड़ ज़मीन जो है ना साफ़ हो जाती है, फसल तैयार होती है, वाइट फ्लाई का अटैक आ गया और वो उसको सारे को ख़त्म कर देते हैं। तो ये एक छोटा सा उदाहरण है आपको समझाने के लिए। आप मित्र कीटों के हिसाब से काम करो, किसी भी पेस्टिसाइड के एंट्री फील्ड में मत करो, अपने पेस्टिसाइड खुद बनाइए, अपनी खाद खुद बनाइए, गऊ के गोबर से बनाइए, गौमूत्र से बनाइए। बहुत सारे ऑप्शंस हैं, बहुत सारे वीडियोज़ हमारे आपको यूट्यूब पे मिल जाएंगे जिससे आपको सारी जानकारी मिलेगी। समय समय पे हम वीडियोज़ डालते रहते हैं। अब इन चीज़ों के साथ साथ फंगस भी होती है। अगर ज़मीन के अंदर फंगस आएगी तो बीमारियां भी आएंगी। तो फंगस भी दो तरह की होती है, एक हमारी मित्र होती है, एक शत्रु होती है। अब मित्र फंगस के हमने नाम रख रखे हैं कि भाई हम ट्राइकोडर्मा यूज़ करते हैं, सूडोमोनास यूज़ कर, करते हैं, एनपीके कंसोर्टिया है, बवेरिया बेसियाना है, माइकोराइजा है, मेटाराइजियम है, पेसिलोमाइसिस है, एजक्टोबैक्टर है। इन सब चीज़ों की हमें ज़रूरत क्यों पड़ी? क्योंकि ज़मीन के अंदर अत्यधिक मात्रा में जो खाद हैं, रसायन हैं, पेस्टिसाइड हैं, इनके यूज़ करने से जो हमारी शत्रु फंगस आई है उससे लड़ाई लड़ने के लिए हमें मित्र फंगस का सहारा लेना पड़ा है। लेकिन अगर आप किसी भी पेस्टिसाइड को, यूरिया को, डीएपी को अपने फील्ड में इंट्रोड्यूस ही नहीं करेंगे तो आपकी फील्ड में जो आपकी मित्र फंगस है, जो आपके केंचुए हैं, वो इन चीज़ों में आपकी हेल्प करेंगे और आपको परेशानी ही नहीं आएगी। किसी भी परेशानी की अगर हम बात करते हैं तो उसके जिम्मेवार नेचर नहीं है, उसके जिम्मेवार काफ़ी हद तक हम खुद होते हैं। अब हमें उन परेशानियों से लड़ाई लड़ने के लिए नेचर की मदद लेके, नेचर को समझ के, बुजुर्गों के पास बैठ के, उनसे हमारा पुराना ज्ञान लेके और इस चीज़ को आसानी से करना पड़ेगा। और इसी चीज़ से जो हमारा मोदी जी का सपना है कि Farmer डबलिंग इनकम पूरा किया जा सका, सकता है। अन्यथा ऐसा कोई भी आपके पास ऑप्शन नहीं है कि भी आपकी इनकम को डबल किया जा सके। इनकम डबल करने के दो रास्ते हैं। एक तो खेत में खर्चा कम कर दीजिए, आप खुद की खाद बनाइए, खुद के पेस्टिसाइड बनाइए, आपको मार्केट जाने की ज़रूरत नहीं है, आपके खर्चे कम हो गए। दूसरा जो आपका प्रोड्यूस आएगा वो प्रोड्यूस आपका मास क्रॉप में कुछ एक फसलें ऐसी होती हैं जो हमें डायरेक्ट कंजप्शन में होती हैं। जैसे आपने गेहूं लगाना है, आपने धान लगाया है, आपने सरसों लगाई है, आपने बाजरा लगाया है, आपने दलहनें लगाई हैं, सब्जियां लगाई हैं, ये चीज़ें डायरेक्ट कंज्यूमर के पास जानी होती हैं। तो ये आप अगर ऑर्गेनिक तरीके से करते हैं, जैविक तरीके से करते हैं, सूक्ष्म जीवों की मदद लेके करते हैं, तो आपकी, आपके फील्ड से ही आपका प्रोडक्ट सेल होने के काफ़ी आसार बढ़ जाते हैं। आपके क्षेत्र के लोग आपको फॉलो करेंगे और आपका जो फील्ड का प्रोड्यूस है वो आपके यहाँ ही बिक जाएगा, तो आपको मार्केट की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। और इसके साथ साथ कुछ एक चीज़ें हैं जिन पे हमें फोकस करना पड़ेगा। हम बात करते हैं मास क्रॉप्स की भी, हम तो गेहूं लगाते हैं जी, सरसों लगाते हैं जी, धान लगाते हैं और आपका आपने गुआरी लगा ली, तो इन चीज़ों से हटके, मास क्रॉप से हटके आपको हॉर्टिकल्चर एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व होना पड़ेगा। मेरा आपको सुझाव है कि आप बागवानी के क्षेत्र में आइए, आप ऐसी फील्ड तैयार कीजिए, आपने एक बार इन्वेस्टमेंट किया, एक बार मेहनत की और उसको दो तीन साल पालने के बाद वो चीज़ ऑटोमेटिक चलने लग जाती है और आपको उसका जो प्रोड्यूस आएगा, जो यील्ड आएगी, जो आप काम करें भाई, आपको तीस साल करना है, पचास साल करना है, सौ साल करना है, तो इसके लिए बहुत सारे ऑप्शन हैं। भाई जैसे हमने एप्पल बेर लगाया, इसकी एज बताई जाती है कि भाई पच्चीस तीस साल है, लेकिन ज़रूरी नहीं है भाई पच्चीस तीस साल के बाद ये पौधे ख़त्म हो जाएंगे। हो सकता है सौ साल भी चले। झाड़ी का पौधा होता है, हम देखते हैं सौ सौ साल की झाड़ियाँ खड़ी हैं हमारे क्षेत्रों में, तो इसकी भी एज बताई गई है, मानी गई है, लेकिन अगर प्रैक्टिकली देखेंगे तो एज हमारे हाथ में नहीं है, नेचर के हाथ में है, प्रकृति के हाथ में है। ये काफ़ी लंबी चल सकती है, हम अगली पीढ़ी को गिफ्ट देके जाएंगे इस चीज़ को। ऐसे ही आपके पास ऑप्शन है, आप अमरूद का कर सकते हैं, जामुन का कर सकते हैं, औषधीय पौधों के ऊपर भी काम कर सकते हैं, और आप बांस के ऊपर भी काम कर सकते हैं, सहजन के ऊपर भी काम कर सकते हैं। एक बार लगाओ और आउटपुट लंबे टाइम तक आएगी, खर्चे कम हो जाएंगे, आपने जितना भी खर्चा करना है वो लेबर वर्क बचेगा, और आपके जो है ना ट्रैक्टर में तेल लगाना है, फलाना है, छोटे छोटे औजारों से खेती की जा सकती है। इन सब चीज़ों की मदद से आप अपने मुनाफे को बढ़ा सकते हैं, लागत को कम कर सकते हैं, और आने वाली पीढ़ी को एफर्ट जोन से निकाल के एक सिक्योर प्लेटफॉर्म दे सकते हैं कि भी वो इन चीज़ों का प्रयोग करके सस्टेनेबल Farming पे आ जाएं और लंबे तक समय तक उस प्रोड्यूस को मार्केट में सेल कर सकें और बेनिफिट उठा सकें। ऐसा करोगे तो मार्केट भी आप उनके साथ में गिफ्ट में देके जा रहे हो आने वाली पीढ़ी को। उनको अपने बायर मिलेंगे, उनको सिर्फ फील्ड को संभालना ही पड़ेगा।
तो सर, जैसे कि आपने बताया कि आपने इतनी सारी पढ़ाई की, आपका बिजनेस भी था, आप चाहते तो इतनी पढ़ाई के बाद किसी जो अच्छी जॉब में जा सकते थे, काफ़ी अच्छा आपको प्लेटफॉर्म मिल सकता था, लेकिन इतनी पढ़ाई के बाद आप खेती में आए और आप जैविक खेती करें, उसके बारे में बताइए।
इसमें क्या था, मैं आपको थोड़ा सा बताऊं। मेरे फादर साहब जो हैं, पापा जो हैं, वो एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट थे, नायब तहसीलदार। छोटा ब्रदर ऑस्ट्रेलिया में सेटल है, वहाँ पे हमारे दो तीन होटल हैं। मैं पापा का सपना था, 2016 में वो रिटायर हुए जनवरी टू ट्वेंटी नाइन्थ को, तो उनका सपना था भी हम अपने फील्ड में खेत में बाग लगाएंगे, नेचर के साथ में रहेंगे और आगे की लाइफ खेत के अंदर ही जिएंगे। मैं इस चीज़ के बहुत ज़्यादा फेवर में नहीं था। अभी कुछ एक लैंड थी जिसको हमने ऑर्गेनिक कर रखा था, जिसके प्रोड्यूस को हम खुद ही यूज़ करते थे। लेकिन जब पापा ने लगाया तो मेरी ड्यूटी लगाई कि भाई आपको माली के लिए प्रबंध करना है। मैं सब्जी के फील्ड के अंदर घूमा जहाँ से माली मेरे को मिल सकता था, वहाँ मुझे पता चला उनके संपर्क में आके कि भाई इतना ज़्यादा एक्सेसिव यूज़ जो है ना पेस्टिसाइड्स का और फर्टिलाइज़र का लैंड के अंदर किया जा रहा है। मैं उनसे मिला, उनसे पूछा भाई आलू की फील्ड में आप क्या करते हो? बोलते हैं जी छः कट्टे तो यूरिया डालते हैं, चार कट्टे डीएपी डालते हैं, एक कट्टा पोटाश डालते हैं, उससे हमारी यील्ड अच्छी आती है। तो मैंने उनका कहा यार आप इतना डाल के तो समाज को जहर खिला रहे हो। हम आलू का साइज़ देख के, कलर देख के आलू को ख़रीदते हैं भी अच्छा आलू है, आपने तो प्योर पॉइजन दे दिया। आपने जो इसके अंदर जो यूरिया और डीएपी के साथ में जो पोटाश डाला है, ये पोटाश तो एक विस्फोटक पदार्थ है, माइंस के अंदर यूज़ होता है, ब्लास्टिक के अंदर यूज़ होता है, तो ये तो बड़ा नुकसान करेगा। तो बोले जी आलू का साइज़ ग्रो करने के लिए पोटाश ही है, ये इसका आलू के साइज़ को बढ़ा देगा। इसी तरह जब हमने देखा कि भी एक टमाटर की फील्ड में 700 से 1500 रुपये का बीज डलता है, उन्होंने बताया जी हम जो है ना इसका क्रॉप तैयार होने तक पैंतीस हज़ार रुपये का खर्चा इस पर कर देते हैं, तीस बत्तीस हज़ार रुपये का इसके ऊपर हम पेस्टिसाइड का स्प्रे करते हैं। तो इसी तरह बैंगन का फील्ड भी देखा, गोभी का फील्ड भी देखा, तो उन्होंने हर चीज़ के अंदर बताया कि भी एक्सेसिव यूज़ ऑफ पॉइजन किया जाता है और इन चीज़ों का हमारी बॉडी के ऊपर बहुत बुरा असर पड़ता है। इस चीज़ से प्रेरित होकर मैंने ये प्रण लिया कि भी मैं ऑर्गेनिक खेती तो करूँगा ही, लेकिन समाज को एक नई दिशा देने का हम काम करेंगे। जो हमारे किसान साथी इतना सारा पेस्टिसाइड डालते हैं, हम उनको प्रेरित करेंगे, जागरूक करेंगे कि भाई आप इस चीज़ को छोड़ के जो समाज के अंदर हमारे भाई हैं, जो हमारा प्रोड्यूस खरीदेंगे, जो हमारी बहनें हैं, जो हमारे बच्चे हैं, उनको हम जहर क्यों खिलाएं, समाज में पाप का भागीदार क्यों बने। इस चीज़ से प्रेरित होके हमने अपने फार्म को ऑर्गेनिक डेवलप किया और पाँच छः महीने तक घूम फिर के काफ़ी सारे सेमिनार अटेंड किए, काफ़ी ट्रेनिंग सेशन अटेंड किए, बहुत सारे फार्मरों से मिले, बुजुर्गों से मिले और उनसे समझा कि भी नेचर में हमारे पास क्या क्या है और हम ये सारी गलतियाँ क्यों कर रहे हैं कि भी नेचर से दूर भागते जा रहे हैं। तब ये जो कंक्लूजन जो निकल के आया, जो सारांश हमारे पास आया कि भाई अब इन सब चीज़ों से दूर हट के हम खुद ही अपना ऑर्गेनिक खाद तैयार करें, खुद ही पेस्टिसाइड तैयार करें। और गौ माता को हमने जो माता का दर्जा दिया है, वो माता का दर्जा किसी भी चीज़ को हम आसानी से नहीं देते। माता का दर्जा है कि भाई पालन पोषण करने वाला, जो आपको जन्म देता है, जो आपकी परवरिश करता है और आपको पालता है। तो इस चीज़ को भी समझा, देखा कि भी गौ माता के गोबर के अंदर और गौमूत्र के अंदर जो बैक्टीरिया हैं वो ऑर्गेनिक खेती करने में बड़े ही सहायक हैं। अब धान की खेती करते हैं, उसके अंदर दो दो महीने तक पानी भर के रखते हैं। आप एक बात बताइए, हमारी ज़मीन में जो सूक्ष्म जीव हैं वो बगैर पानी के जिंदा कैसे रहेंगे? हम बच्चे थे, स्कूलों में देखते थे, बारिश आती थी, गार्डन के अंदर केंचुए निकल के आ जाते थे। उस टाइम पता नहीं होता था कि ये केंचुए क्यों निकल के आए। अब समझ में आता है कि वो केंचुए सांस लेने के लिए बाहर आते हैं, नहीं तो केंचुआ ज़मीन के अंदर रहने वाला जीव होता है। तो केंचुए को देख के इस चीज़ से आइडिया मिला और जो जीव हमारी ज़मीन के अंदर हैं उनके अंदर हमने पानी भर दिया और क्रॉप तैयार होने के बाद उसकी यील्ड को लेने के बाद जो उसका पार्ट बच गया, जिसको पराली बोलते हैं, उसको जला दिया। तो एक तो जिस चीज़ की हमें खाद मिलनी थी उसको हमने जला दिया। उसकी जलाने से जो ज़मीन के अंदर उर्वरा शक्ति थी, उर्वरा शक्ति थी या जो हमारे सूक्ष्म जीव थे उनको भी हमने जला दिया। तो उससे आप क्या उम्मीद करते हो कि ऑर्गेनिक फार्मिंग कैसे होगी? अगर आप इतना नुकसान ज़मीन को करोगे तो आपको पेस्टिसाइड की और फर्टिलाइज़र की मात्रा भी बढ़ानी पड़ेगी। और उन सब चीज़ों को बढ़ाते बढ़ाते बहुत क्षेत्रों में तो ऐसा है, वो बोलते हैं जी हम रॉक फास्फेट लेके आ रहे हैं, हमारी ज़मीन ख़राब हो चुकी है, ज़मीन को हमने मार दिया है, खाद डालते हैं इफेक्ट नहीं आता है।
जो बाड़ी लगाते हैं, कपास लगाते हैं, नरमा लगाते हैं, वो पौधे के साथ यूरिया डालने लगे हैं। बोला जी चार स्टेज में यूरिया डालनी पड़ती है, मुट्ठी भर भर के पौधे के साथ में डालनी पड़ती है। इन सब चीज़ों के जिम्मेवार कहीं ना कहीं हम ही हैं। हम नेचर को या दूसरी किसी भी चीज़ को दोष नहीं दे सकते। तो इन सब चीज़ों को देखा, इनसे प्रेरित हुए, इनको जाना, समझ बूझ के इस चीज़ पे निष्कर्ष पे आए कि भाई कुदरत को समझ के जो खेती करेगा वही कामयाब हो पाएगा, अपनी ज़मीन को बचा पाएगा। इसी को कुदरती खेती बोल सकते हैं, जैविक खेती बोल सकते हैं, ऑर्गेनिक farming बोल सकते हैं, बहुत सारे नाम हैं। जो भी साथी इस चीज़ पे काम करते हैं, हम उनका तहे दिल से स्वागत करते हैं।
तो सर, जैसा कि हमारे जो किसान भाई हैं, तो उनके लिए जैविक खेती करना कितना आसान है या कितना मुश्किल है?
मुश्किल तो कुछ भी नहीं है, अगर मैं कर सकता हूँ तो कोई भी कर सकता है। मेरा पहला तो आंसर यही होता है। मेरे पास हमने अभी तक अट्ठाईस हज़ार से भी ज़्यादा किसानों को ट्रेनिंग दे चुके हैं और रोज़ाना बीस तीस पचास बीस तीस पचास Farmer आते हैं ट्रेनिंग लेने के लिए। तो इसमें ऐसा तो कुछ करना ही नहीं पड़ता कि भाई हम ये बोलते भी ये काम मुश्किल है। भाई आपने फील्ड है, आपका पाँच एकड़ का फील्ड है मान लो, आपने दस ड्रम रखे, उनके अंदर खादें तैयार कर लिया और उस न्यूट्रिशन को आपने पौधों को दिया। हमारे पौधों को सत्रह तरह के न्यूट्रिशन की ज़रूरत होती है। हमने यूरिया डाल दिया, डीएपी डाल दिया, कुछ एक और डाल दिया, सारी चीज़ों की पूर्ति उससे नहीं कर पाएंगे। इसीलिए हमारे बुज़ुर्ग जो थे वो मिश्रित खेती करते थे, या फिर आपने एक फसल को लगा लिया उसको रिपीट नहीं करते थे, दूसरी खेती करते थे। अगर इन सब चीज़ों को देखें तो ये तो बहुत इजी है Farmer के लिए। तो Farmer को हर एक चीज़ की नॉलेज है, ऐसा नहीं है कि हमें समझाना पड़ेगा कि आपको खेती किस चीज़ की करनी, सारा पता है। हमें तो सिर्फ ये होता है कि Farmer आए उसको एक दिशा देनी होती है कि भाई आपको इन ड्रमों में ऐसे ऐसे खाद तैयार करनी है और इस खाद को डालना है। जो पौधा सत्रह तत्व ज़मीन से ले रहा है और आपने अगली फसल लगा, लगा दी तो वो ज़मीन के सत्रह तत्वों की पूर्ति भी तो करनी पड़ेगी ना, ताकि अगले पौधे को आपको वो सत्रह तत्व मिल पाएँ। आप सिर्फ लेते रहोगे और ज़मीन को दोगे नहीं तो उस पौधे को एनर्जी ऑफ सोर्स कहाँ से मिलेगा।
तो किसान भाइयों, आशा करते हैं कि आपको हमारे आज के इस वीडियो से बहुत अच्छी जानकारी मिली होगी और मिलेंगे इसी प्रकार की एक और जानकारी के साथ अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय भारत, जय जवान, जय किसान, धन्यवाद।